नमस्का दोस्तों मेरा नाम डॉक्टर नपम खोशे मैं डियाबिटी स्कोच हूँ और एक फिट्नेस न्यूटिशन स्पेशलिस्ट आज मैं आप लोग को बताऊंगा सुबह उठके मैं अपनी दिन की शुरुवात कैसे करता हूं जिससे कि मैं बहुत जादा फीट रहता हूं हूं स्ट्रॉंग रहता हूं मेरा इम्मिनिटी बूस्ट रहता है मेरा शुगर लेवल कंट्रोल रहता है तो बने रहे हैं मेरे साथ और इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए नमस्का दोस्तो मेरा नाम डॉक्टर नंपम खोश है मैं एक डियाबिटीस कोच हूं और एक फिटनेस नियूडिशन स्पेशलिस्ट आज मैं आप लोग को बताने जा रहा हूं कि मैं अपनी दिन की शुरुवात कैसे करता हूं तो गैस आप देख सकते हैं मेरे पास एक पै यह मैंने अमजन से लिया है इसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा तो अगर आप खरीदना चाहते तो आप खरीद सकते हैं आप देख सकते कि यह मौरिंगर पाउडर है मौरिंगर को हम ड्रम स्टिक भी बोलते हैं और इसमें काफी चीज लिखा हुआ है आप इसमें पढ़के सुनाता हूं आपको रिच सोर्स ऑफ पावरफुल विटामिन्स एंटी ऑक्सिदेंस तु बूस्ट ऑवरॉल इम्यून सिस्टम इसमें बहुत सारे विटामिन्स मिलता है जिससे कि आपका इम्यूनिटी बूस्ट होता है अभी आप देख रहे हैं पैंडे को ये लेना चाहिए मैं खुद लेता हूं अगर आप इसमें देखेंगे कि क्या इसका खासियत है तो इसमें 14 गुना केल्शियम मिलेगा आपको दूद से 9 गुना जादा आइरन मिलता है पालक से 4 गुना जादा फाइवर मिलता है ओट से 4 गुना पोटेशियम मिलता है इस एक किलो का packet है आप देख सकते हैं एक किलो का packet तक्रिवन 700 रुपय के आसपास है पीछे MRP इसका सारे 700 लिखा हुआ है लेकिन आपको सारे 600 700 तक आपको Amazon में मिल जाएगा और पीछे अगर मैं इसकी ingredient की बात करूँ तो आप ingredient में देख सकते हैं 100% organic moringa, olifera, leaves है और कुछ नहीं सिर्फ और सिर्फ इसमें moringa leaf का powder है और कुछ भी नहीं है 100% vegan है no fillers, binders और common allergens कुछ भी नहीं है तो यह बहुत ही जादा safe है हर कोई ले सकता है इसमें और इन्होंने यह भी बता है कि इसको कैसे लेना है तो suggested use में इन्होंने लिखा है कि add 5 gram of moringa powder to your favorite beverage and shake well for the proper mixing you can take this mixture once or twice daily त इसको आप किसी भी smoothie के साथ मिला के ले सकते हैं लेकिन आज मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं सिर्フ और सिर्फ पानी के साथ लेता हूं तो आएथ इसको लेकिए फिर बताता है इसकी taste कैसा है जैस इसकाँ कोई taste नहीं है आपको taste इसी से करता हूं मैं एक चमच तक्रीबन ऐ दे लूँगा और इसमें मैं अभी पानी डाल दूँगा यह मैं पानी मिला रहा हूँ तो एक ग्लास पानी मैंने मिला दिया आप इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे यह इस तरह से मिल जाएगा और उसके बाद फिर मैं इसको पी लेता हूँ तो दोस्तों इसमें बहुत ज़्यादा एंटी ऑक्सिडेंट है विटेमिन से मिनेल्स है और अच्छा खासा प्रोटीन भी है तो आप भी अपना दिन की शुवाद इससे कर सकते हैं मैं अपने दिन की शुवाद इसी से करता हूँ इसलिए मेरा इम्मुनिटी काफी स्ट्रॉ जर्णी का अब मैं आप लोग बताउंगा मोरिगगा का और भी बहुत सारे बेनिफिट्स न बटाउंगा मोरिंगंग औलिफेडा एक बहुत ही अच्छा एंटी ऑक्सिडेंट है च्छा शाय बढद यह बाड़ होता है उसको हटाने में मदद करता है तो anti-oxidant लेना बहुत जरूरी है एक study में ये देखा गया कि कुछ महिला है अगर moringa का 7 करते हैं तक्रीबन 7 gram के असपास powder form में लेते हैं तक्रीबन वो 3 महिना उन्होंने लिया था तो उससे देखा गया कि उनका जो blood में anti-oxidant level है वो काफी हद तक बढ़ जाता है moringa leaf का जो extract है वो काफी ठाने में इस्तमाल किया जाता है as a food preservative ये देखा गया कि अगर आप meat में moringa leaf extract यूज करते है तो meat का shelf life जो है वो काफी बढ़ जाता है अगर आप रोजाना moringa का 7 करेंगे तो आपका blood sugar को manage करने में भी वो मदद करेगा moringa में एक plant compound पाया जाता है जिसका नाम है isothiocynates और isothiocynates की वज़े से ही आपका blood sugar जो है काफी कम रहता है एक छोटा सा study किया गया था जिसमें 30 महिलाओं ने भाग लिया था उनको तक्रीबन 7 ग्राम के आसपास moringa leaf powder दिया गया था तीन महिने के लिए और तीन महिने के लिए जब उनको moringa leaf powder दिया गया तो यह देखा गया कि उनका fasting sugar जो है वो तक्रीबन 13.5 परतिशत तक कम हो गया है एक और study में 6 लोगों को लिया गया था जिनको diabetes था और उस study में यह देखा गया कि जब उनको 50 ग्राम के असपास moringa leaf उनके खाने में शामिल किया गया तो उनका blood sugar जो है तक्रीबन 21 परतिशत तक कम हो गया था अगर आप रोजाना moringa olifera का 7 करेंगे तो आपके शरीर में जो inflammation होता है उसको भी कम करने में मदद करता है और जैसे कि मैंने थोड़ा दिर पहले ही आपको बताया था कि moringa में एक प्लांट कमपाउंड पाया जाता है जिसको हम बोलते है और ये एक बहुत ही अच्छा anti-inflammatory है और inflammation जैसे कि मैंने आपको एक और वीडियो में समझाया था कि ये body का एक natural mechanism है जब भी आपको कोई injury होता है या फिर infection होता है लेकिन inflammation अगर बहुत लंबे समय तक होता है तो उसको फिर हम chronic inflammation कहते है और chronic inflammation की वज़े से आपको और भी बहुत ही अच्छा anti-inflammatory है अगर आपका cholesterol level जैसे की LDL या triglyceride ये बढ़ा हुआ है तो कई बाद आपका heart attack होने का भी chances रहता है तो इसलिए cholesterol को कम करना बहुत ज़रूरी है खास करके LDL triglycerides ये कम करना बहुत ज़रूरी है और ये देखा गया है बहुत सारे studies में अगर आप mooringa का regular seven करते हैं तो आपका cholesterol level को घटाने में वो मदद करता है तो दोस्तों ये था कुछ mooringa का benefits उमीद करता हूँ ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए और अगर आप को ज़रूर शेयर करिए ताकि बाकी लोगों को भी पाइदा हो सके तो इस वीडियो में इतना ही मैं मिलूंगा आप लोग से एक नए वीडियो के साथ स्वास्त रहे मस्त रहे इस वीडियो को देखने के लिए आप सब का बहुत बहुत देन्यवाद कर दो कर दो